सरल हिंदी में Taittiriya Upanishad प्रस्तुतकर्ता स्वयं प्रकाश शर्मा। उपनिषद का आरंभ हम प्रार्थना से करते हैं। ओम दिन और प्राण के देवता मित्र, रात्रि और अपान के देवता वरुण, आंख और सूर्यमंडल के देवता अर्यमा, बल और भुजाओं के देवता इंद्र, वाणी और बुद्धि के देवता बृहस्पति, विशाल डगों वाले तथा पैरों के देवता विष्णु, ये सब के सब देवता हमारे लिए कल्याणकारी हों और इन सब की कृपा हम पर सदा बनी रहे। सर्वशक्तिमान ब्रह्म को, जो सभी देवताओं की आत्मा है, हमारा नमस्कार है। हे वायुदेव, तुम्हें नमस्कार है, क्योंकि तुम ही प्रतीत होने वाले ब्रह्म हो, इसलिए मैं तुम प्रत्यक्ष ब्रह्म के बारे कहूंगा। तुम सत्य के स्वामी हो, मैं सदा सही ही बोलूंगा, मैं सदा सत्य ही बोलूंगा। वह सर्वशक्तिमान ब्रह्म मेरी रक्षा करे, सर्वशक्तिमान ब्रह्म मेरे आचार्य की रक्षा करे, रक्षा करे मेरी और रक्षा करे मेरे आचार्य की। ओम शांति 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 ओम। Taittiriya Upanishad Yajur Veda की Taittiriya Shakha का हिस्सा है और इसकी गिनती हिंदू धर्म के ग्यारह मुख्य उपनिषदों में होती है। उपनिषद में कुल मिलाकर तीन भाग हैं जिन्हें वल्ली कहते हैं। पहला भाग Shiksha Valli है, जिसमें उच्चारण, व्याकरण और साधारण तथा व्यावहारिक ज्ञान की बातें हैं। दूसरा भाग Brahmananda Valli है और तीसरा और अंतिम भाग Bhrigu Valli है। ये दोनों ब्रह्म के बारे में है। उपनिषद को तीन भागों में प्रस्तुत किया गया है। पहले भाग में परिचय और Shiksha Valli है, दूसरे भाग में Brahmananda Valli है और तीसरे और अंतिम भाग में Bhrigu Valli है। उपनिषद Shiksha Valli. उपनिषद का सही अर्थ जानने के लिए हमें सबसे पहले सही उच्चारण सीखना होगा, क्योंकि अशुद्ध उच्चारण से समझने में गलती हो सकती है। इसलिए उच्चारण का पाठ आवश्यक है। यहां जो सीखना है वह है वर्ण, स्वर, मात्रा और प्रयत्न, वर्णों का सही उच्चारण तथा उनका सही तरीके से गान। इस प्रकार वेद की शिक्षा के बारे में कहा गया है।
हम दोनों गुरु और शिष्य का यश एक साथ बढ़े, हम दोनों का ब्रह्म तेज भी एक साथ बढ़े। अब हम पांच पांच महान संयोजनों अर्थात पांच महान समूहों की पवित्र शिक्षा सीखेंगे। सबसे पहला संयोजन लोकों का है, दूसरा आकाश में ज्योतियों का है, तीसरा ज्ञान का है, चौथा संतान का है और पांचवा व्यक्ति का है, शरीर का है। इन्हीं पांच संयोजनों को महान संयोजन कहा गया है। इनका अब विवरण दिया जाता है। लोकों के संयोजन में पृथ्वी पहला आकार है, स्वर्ग बाद का आकार है, अंतरिक्ष उनके मिलने का स्थान उनका संगम है और वायु उन्हें जोड़ने वाली कड़ी है। लोकों के विषय में यह संयोजन पूरा हुआ। ज्योतियों के संयोजन में अग्नि पहला रूप है, सूर्य बाद का रूप है, जल उनके मिलने का स्थान है, उनका संगम है और बिजली उन्हें जोड़ने वाली कड़ी है। यह हुआ ज्योति विषय संयोजन। ज्ञान के संयोजन में आचार्य या गुरु पहला रूप है, साथ रहने वाला शिष्य दूसरा या बाद का रूप है। ज्ञान उनके मिलने का स्थान है, उनका संगम है और शिक्षण या पढ़ाना उन्हें जोड़ने वाली कड़ी है। यह हुआ ज्ञान विषयक संयोजन। संतान के संयोजन में माता पहला रूप है, पिता बाद का रूप है। संतान जो उन दोनों के मेल से उत्पन्न हुई है, उनके मिलने का स्थान है, उनका संगम है और वंश वृद्धि की क्रिया उन्हें जोड़ने वाली कड़ी है। यह हुआ संतान विषयक संयोजन। और पांचवा स्वयं व्यक्ति का संयोजन है। इसमें निचला जबड़ा पहला रूप है, ऊपर वाला जबड़ा बाद वाला रूप है, वाणी उनके मिलने का स्थान है, उनका संगम है और जीभ उन्हें जोड़ने वाली कड़ी है। यह हुआ व्यक्ति विषयक संयोजन। ये पांच महान संयोजन या पांच महान रहस्य हैं। मनुष्य जब ऐसे बताए गए इन पांच रहस्यों को समझ लेता है और जो उन पर ध्यान लगाता है, वह समृद्धि पाता है। उसे संतान मिलती है, उसे धन मिलता है और उसे ब्रह्म ज्ञान का वैभव प्राप्त होता है। उसके खाने के लिए पर्याप्त अन्न होगा और उसे अपने निवास के लिए स्वर्ग उपलब्ध होगा। उसे यहां पृथ्वी लोक में और बाद के लोकों में भी समृद्धि मिलेगी।
ब्रह्म, जिसे वेदों के श्लोकों और मंत्रों में सबसे श्रेष्ठ बताया गया है और जिसने सब जीवों का रूप धारण किया है, जो अमर भजनों से जन्मा है, वही ब्रह्म मुझे अमरता के रास्ते पर चलने की बुद्धि और समझ दे और मुझे अमर बना दे। हे भगवान, मेरा शरीर हमेशा शक्तिशाली और फुर्तीला हो, मेरी जीभ और मेरी वाणी हमेशा मधुर हो। मैं अपने कानों से साफ और मधुर सुना करूं। जो लौकिक बुद्धि से ढका हुआ ब्रह्म का कोश है, वही परम आत्मा है। वह मेरे सुने और सीखे हुए ज्ञान की रक्षा करे। हे भगवान, मुझे सदा और बढ़ती मात्रा में धन, वस्त्र, अन्न तथा पेय प्राप्त हो। भेड़ बकरी आदि पशुओं सहित सब भोग सामग्री मुझे सदा प्राप्त हो। आध्यात्मिक ज्ञान के इच्छुक शिष्य मेरे पास सब ओर से आए, दूर पास से आए, मेरे पास हर तरफ से आए। ये शिष्य कपट शून्य हो, ये प्रामाणिक ज्ञान को ग्रहण करने वाले हो, ये इंद्रियों का दमन करने वाले हों और मन को वश में करने वाले हों। मैं मनुष्यों में प्रसिद्ध हो जाऊं, मैं धनवानों से भी अधिक नामी हो जाऊं। आप में हे आराध्य दयालु ईश्वर मैं प्रवेश करूं। आप दयालु कृपालु ईश्वर मुझ में प्रवेश करें। आपके इस अनंत विविधता और भिन्नता वाले आत्म से मैं शुद्ध हो गया हूं। मेरे सारे पाप धुलकर साफ हो गए हैं। जैसे जल और नदियां ढलान पर चलते हुए समुद्र का रास्ता ढूंढ लेती हैं, वैसे ही दिन महीने बन काल में चले जाते हैं। ऐसे ही हे प्रभु, मेरे पास पवित्र ज्ञान पाने के शिष्य हर ओर से आए। आप ही सबके आश्रय और आधार हैं, आप ही सबके विश्राम के स्थान हैं। मेरे लिए प्रकट हो, मुझे दिखाई दो, मैं आपका भक्त हूं, मुझे अपना बना लो। भू, भुव, स्वः, ये तीन जाने हुए रहस्यवादी बोल हैं, ये तीन रहस्यवादी ध्वनियां हैं। महाचमस के पुत्र ने चौथा ऐसा बोल महा खोज निकाला और उसे सारी दुनिया को बता दिया। वह महा ही सर्वशक्तिमान है, वही परम ब्रह्म है। सभी वेद उस परम ब्रह्म के अधीन हैं। वे सब तो केवल उस ब्रह्म के अंग मात्र ही हैं।
जब भू यह जगत है, भुव बीच वाला अंतरिक्ष है और स्वः स्वर्गलोक है, तब मह सूर्य है जो सारी सृष्टि और सारे जीवन को सब जगह है पोषित करता है। जब भू अग्नि है, भुव वायु है और स्वः सूर्य है, तब मह चंद्रमा है जो सभी ग्रहों और आकाशों की ज्योतियों को सहारा देता है। जब भू ऋग्वेद है, भुव सामवेद है और स्वः Yajur Veda है, तब मह ब्रह्म है और ब्रह्म से ही सभी वेद महान होते हैं, क्योंकि वे ब्रह्म का ही ज्ञान है जो सभी वेदों में व्याप्त है और जो उन्हें महिम-, महिमावान बनाता है। जब भू प्राण है, भुव अपान है और स्वः व्यान है, तब मुह अन्न है और अन्न से ही सब प्राणाधार शक्तियां पोषित होती हैं और महान बनती हैं। ये चार रहस्यवादी बोल हैं। एक के चार चार भेद होने से ये कुल मिलाकर सोलह ध्वनियां बन जाती हैं। वो जो उन्हें तत्व से समझ लेता है वह ब्रह्म को समझ लेता है और उसे प्राप्त कर लेता है। ऐसा व्यक्ति सबका प्रिय बन जाता है। सब उससे प्रेम करते हैं। सभी देवता उसके सामने आदर से नतमस्तक होते हैं और सम्मान से उसके लिए उपहार लाते हैं। वह है जो सब जीवों के हृदय में आकाश है, उसमें ब्रह्म निवास करता है। यह ब्रह्म ही प्रकाश स्वरूप मनोमय पुरुष है। दोनों तालुओं के बीच में स्तन के समान एक मांस पिंडन लटका है। उसके आगे केशों का मूल स्थान है जिसे ब्रह्मरंध्र कहते हैं। यही ब्रह्म का जन्म स्थान है और यही शरीर से ब्रह्म का बाहर जाने का स्थान है। यहीं से ही ब्रह्म प्राप्ति होती है। यहीं से निकलकर मनुष्य भू अर्थात अग्नि में स्थित हो जाता है। इसके बाद भुव अर्थात वायु में स्थित हो जाता है तथा तत्पश्चात सूर्य में स्व होकर और ब्रह्म में मह होकर स्थित हो जाता है। वह स्वशासन प्राप्त कर लेता है और अपने जीवन का स्वामी बन जाता है। वह अपने मन, अपनी वाणी, अपनी दृष्टि, अपना सुनना अप-, तथा अपनी बुद्धि का शासक और भगवान बन जाता है। वह यह सब कुछ और इससे भी बढ़कर बन जाता है। वह ब्रह्म भी बन जाता है जिसका शरीर अंतरिक्ष के समान है, जो निराकार, सर्वव्यापी और साथ ही बहुत सूक्ष्म शरीर वाला है। इंद्रियां यहाँ विश्राम लेती हैं। यह मन को यह मन को आनंददायक है, शांति से संपन्न और अविनाशी है। ब्रह्म का ऐसा स्वरूप मानकर हमें उसकी उपासना करनी चाहिए। जो ब्रह्म की यह मानकर उपासना करता है, वह अपने सभी अंगों पर नियंत्रण करता है, वह सभी जीवों की आत्मा बन जाता है, वह उत्तम और निष्कलंक बन जाता है और वह शांति और तसल्ली से भरपूर हो जाता है। पृथ्वी, आकाश, स्वर्ग, मुख्य दिशाएं और बीच की दिशाएं, ये पांच लोकों के प्रतिनिधि हैं। अग्नि, वायु, सूर्य, चंद्रमा और नक्षत्र जो ज्योतियों के प्रतिनिधि हैं, जल, पेड़ पौधे, औषधियां, व्योम और शरीर, ये सब भौतिक अस्तित्व माने जाते हैं, प्रकृति माने जाते हैं। अब पुरुष के बारे में अर्थात आध्यात्मिक दृष्टि से प्राण, अपान, व्यान, उदान और समान जो प्राण के प्रतिनिधि हैं, नेत्र, कान, मन, वाणी, त्वचा जो साधनों के प्रतिनिधि हैं, चर्म, मांस, मांसपेशी, हड्डी, मज्जा ये शरीरगत धातु के प्रतिनिधि हैं। इन सब से पुरुष गठित होता है। इसे ऐसे दर्शाते हुए ऋषि ने कहा, यह वास्तव में पांच का समूह है। प्रकृति के भौतिक पांच से मनुष्य के आध्यात्मिक पांच को जीता जा सकता है। मनुष्य अपने भीतर को अपने बाहर से पूर्ण बनाता है। ओम ही ब्रह्म है, जो ईश्वर का परम चिन्ह है। ओम ही समस्त जगत है। वह सृष्टि में हर जीव है और वह सृष्टि में हर चीज है। ओम ईश्वर और ब्रह्म दोनों है। ओम अनुपालन और सहमति दोनों है। हर शुद्ध और हर शुभ काम ओम का उच्चारण करके ही किया जाता है। यह कहने पर ओम सुनाओ, पुरोहित सुनाना आरंभ करता है। ओम से शुरू करके सामवेद के मंत्र तथा गुणगान के गीत गाए जाते हैं। ओम से शुरू होकर सब प्रार्थनाएं सुनाई जाती हैं। ओम से अध्वर्यु पुरोहित उत्तर देता है। ओम से ब्रह्मा पुरोहित आरंभिक स्तुति गाता है। ओम का उच्चारण करके यज्ञ में आहुति डाली जाती है। ओम का उच्चारण करके ब्राह्मण प्रार्थना करता है, मुझे ब्रह्म प्राप्त हो, और ऐसे ब्रह्म की इच्छा करते वह ब्रह्म में स्थापित हो जाता है और वास्तव में वह ब्रह्म को प्राप्त कर लेता है।
सदाचार का पालन करो, सत्यनिष्ठ बनो, तपस्वी बनो, इंद्रियों का दमन करो, मन को नियंत्रण में रखो, हवन की अग्नियों का चयन करो और यज्ञ करो, अतिथियों का सत्कार करो, सदा उचित और श्रेष्ठ व्यवहार करो, कुटुंब वृद्धि और वंश को आगे बढ़ाने का काम करो। समझ लो कि अकेला ज्ञान होना ही सब कुछ नहीं है, उस ज्ञान को जीवन में उतारो। इसलिए वेद शास्त्रों को निरंतर पढ़ो, जो उनमें लिखा है उस पर अमल करो और इस सब को दूसरों को भी पढ़ाओ। रथितर के पुत्र सत्वचा के अनुसार सत्य सबसे श्रेष्ठ है। पुरुषिष्ठ पुत्र तपोनित्य के अनुसार तप ही सर्वश्रेष्ठ है। मुदगल के पुत्र नागमुनि के अनुसार वेद शास्त्र और धर्म धर्म ग्रंथों को पढ़ना और पढ़ाना ही सबसे श्रेष्ठ है। अतः इन ऋषियों के अनुसार हमें सत्य, तप और वेद शास्त्रों के पढ़ने और पढ़ाने में दृढ़ रहना चाहिए। वेदों का ज्ञान और ब्रह्म को प्राप्त कर ऋषि त्रिशंकु बोला, मैं शाश्वत अनादिकाल से चले आ रहे इस जीवन वृक्ष के भेद को समझ गया हूं और इससे ऊपर उठ गया हूं और अब मैं इसे चलाने वाला बन गया हूं। मेरी ख्याति पर्वत की चोटी की तरह है। उस महान, उस परम ब्रह्म ने मुझे सूर्य जैसा पवित्र बना दिया है। अन्न का उत्पादन करने की शक्ति लिए सूर्य में जैसे अमृत है, मैं भी वैसे उत्तम अमृत में प्रकाश स्वरूप हो गया हूं। धन का भंडार हो गया हूं, मैं अमृतमय हो गया हूं। वेद पढ़ाने के बाद विदा होने के समय आचार्य शिष्यों को शिक्षा और परामर्श देते हैं और समझाते हैं, हमेशा सत्य बोलो, सदाचार और सद्गुणों का जीवन जियो, नियमित रूप से प्रतिदिन वेदों का अध्ययन और पढ़ना जारी रखो, इसकी उपेक्षा कभी मत करना। आचार्य को उसे दक्षिणा स्वरूप पर्याप्त धन लाने के बाद संतान से नाता कभी ना तोड़ो, सत्य की उपेक्षा कभी ना करो, सदाचार और सद्गुणों की उपेक्षा कभी ना करो, धर्म से कभी नहीं गिरना, शुभ कर्मों से कभी नहीं चूकना, उन्नति के साधनों से कभी नहीं चूको, वेदों को स्वयं पढ़ना और दूसरों को पढ़ाना कभी मत भूलना, देव कार्यों और पितृ कार्यों से कभी ना चूको। ऐसे बनो जिसके लिए माता भगवान है, मां को भगवान समझो।
ऐसे बनो जिसके लिए पिता भगवान है, पिता को भगवान समझो। ऐसे बनो जिसके लिए आचार्य भगवान है, आचार्य को भगवान समझो। ऐसे बनो जिसके लिए अतिथि भगवान है, अतिथि को भगवान मानो। केवल वो ही कर्म करो जो अच्छे और बिना दोष वाले हों, दूसरे नहीं। जो भी अच्छे आचरण और अच्छे व्यवहार हैं, तुम उन्हें ही अपनाओ, दूसरों को नहीं। ज्ञानियों को, विद्वानों को, ब्रह्म को जानने वाले तथा जो भी तुमसे श्रेष्ठ हों, उन सब का आदर सत्कार करो। उन्हें जो कुछ भी दिया जाना है, अर्थात आसन या दान आदि, वह हमेशा श्रद्धा से ही दिया जाना है, बिना श्रद्धा के कभी नहीं, और पर्याप्त पर्याप्त मात्रा में दिया जाए, विनयशीलता तथा नम्रता से दिया जाए, बिना भय के और दया से विवेकपूर्वक दिया जाए। और फिर यदि तुम्हारे मन में अपने कर्म, अपने आचरण या अपने कर्तव्य के विषय में कोई शंका हो कि हमें ये कैसे करने चाहिए, तो इन सब परिस्थितियों में तुम उन ऋषियों, उन ब्रह्म को जानने वाले तथा जो हमसे श्रेष्ठ हैं, तुम उनकी ओर देखो, उनसे प्रेरणा लो, क्योंकि वे लोग कर्म, कर्तव्य और आचरण को अच्छी तरह जानते हैं। वे न्याय करने में सक्षम है, वे दूसरों के नेतृत्व में नहीं हैं, वे कठोर नहीं हैं और वे सदाचार और सद्गुणों के प्रेमी हैं। फिर तुम भी वैसे ही करो जैसे वो इन परिस्थितियों में करते, तुम भी उनके उदाहरण स्वरूप करो। तब यदि तुम्हारे मन में शंका हो कि जिन लोगों ने पाप किया है या जिन्होंने दोष किया है उनके साथ मुझे कैसा बर्ताव या व्यवहार करना चाहिए, यहां भी तुम उनके साथ वैसा ही व्यवहार करो जैसा तुमसे श्रेष्ठ जन, जो विद्वान हैं, जो ब्रह्म को जानने वाले हैं, जो कठोर नहीं हैं, जो दूसरों के नेतृत्व में नहीं हैं, जो न्याय करना जानते हैं और जो सद्गुणों और सदाचार के प्रेमी हैं, जैसा वे उनके साथ व्यवहार करें तुम भी वैसा ही करो। उनके दिखाए हुए मार्ग पर चलो। जगत का त्याग मत करो, बल्कि एक अच्छे गृहस्थ बनकर सदाचारी जीवन जियो और जन कल्याण के लिए काम करो। यही आदेश है, यही शिक्षा है, यही वेदों का गुप्त सिद्धांत है। ऐसे ही जीना चाहिए और ऐसे ही उपासना करनी चाहिए। हाँ, ऐसे ही जीना चाहिए और ऐसे ही उपासना करनी चाहिए।
दिन और प्राण के देवता मित्र, रात्रि और अपान के देवता वरुण, आंख और सूर्यमंडल के देवता अर्यमा, बल और भुजाओं के देवता इंद्र, वाणी और बुद्धि के देवता बृहस्पति, विशाल डगों वाले तथा पैरों के देवता विष्णु, ये सब के सब देवता हमारे लिए कल्याणकारी हों और इन सब की कृपा हम पर सदा बनी रहे। सर्वशक्तिमान ब्रह्म को, जो सभी देवताओं की आत्मा है, हमारा नमस्कार है। वायु, जो प्रतीत होने वाला ब्रह्म है, तुमको नमस्कार है। तुम्ही को प्रतीत होने वाला ब्रह्म कहा है। तुम ही रित के स्वामी हो, अर्थात तुम ही ब्रह्मांड की व्यवस्था के स्वामी हो, अतः तुम्हें रित कहा है। तुम सत्य के स्वामी हो, अतः तुम्हें सत्य कहा है। उस सत्य ने मेरी रक्षा की है, उस सत्य ने मेरे आचार्य की रक्षा की है। हाँ, उस सत्य ने मेरी रक्षा की है। हाँ, उस सत्य ने मेरे आचार्य की रक्षा की है। Shiksha Valli समाप्त। Taittiriya Upanishad का पहला भाग समाप्त। ओम शांति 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 ओम।